नमस्कार दोस्तों, आप लोग को बता दूं कि यार Paris olampic 2024 से Manu bhaker जो कि एक मेडल दिला चुकी थी भारत को, वही Manu bhaker दूसरा मेडल भी भारत को दिलाई हैं 10 मीटर एयर पिस्टल में। दोस्तों आप लोग को बता दूं कि इनके पार्टनर थे सरबजोत सिंह, Manu bhaker सिंह, और इन दोनों ने मिलकर Bronzemedal जीता है। Manu bhaker एक पहली ऐसी भारतीय खिलाड़ी हुई हैं जिन्होंने एक ही olampic में 2 medal जीत लिया है। दोस्तों इससे पहले आज तक आज़ादी के बाद से कोई भी ऐसा प्लेयर नहीं हुआ जिसने 2 medal एक ही olampic में जीता हो। दोस्तों Manu bhaker इससे पहले भी एयर पिस्टल वाले में कांस्य पदक जीत चुकी थी और आज उन्होंने फिर से एक Bronzemedal जीत लिया है। आप लोगों को बता दूं कि दोस्तों पहली बार ये हो रहा है कि इस olampic में आज तक कोई ऐसा नहीं कर पाया था India की तरफ से, भारत की तरफ से आज से पहले आज़ादी के बाद से कोई भी ऐसा नहीं आया जो दोस्तों मतलब लगातार एक ही olampic में 2 medal जीत सके। लेकिन दोस्तों Manu bhaker और सरबजोत सिंह ने मिक्स्ड में दोस्तों फिर से एक मेडल जीता है और Manu bhaker के नाम इस olampic में 2 medal हो चुके हैं और भारत के खाते में भी 2 medal आ चुके हैं। दोस्तों ये भारत के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और Manu bhaker जैसी खिलाड़ी को जिसने महिलाओं के लिए एक नया इतिहास रच दिया है, एक तरीके से Manu bhaker भारत की तरफ से ऐसा करने वाली पहली खिलाड़ी बन चुकी हैं। वहीं दोस्तों पूरे विश्व में Manu bhaker ने भारतीय महिलाओं का मान बढ़ा दिया है और Manu bhaker आने वाले टाइम में महिलाओं के लिए एक इंस्पिरेशन सी हैं, क्योंकि दोस्तों एक ही olampic में 2 medal जीतने वाला भारत की तरफ से कोई पुरुष नहीं, भारत की तरफ से महिला है और उनका नाम है Manu bhaker. दोस्तों Manu bhaker का स्वागत कीजिए। Manu bhaker बहुत ही बेहतरीन खेल रही हैं और दोस्तों इनसे अब हैट्रिक की उम्मीद भी की जा रही है कि आने वाले तीसरे एयर पिस्टल में भी ये शायद एक हैट्रिक मार दें और इस olampic में हम लोग को तीसरा मेडल भी देखने को मिल जाए और हो सकता है तीसरा मेडल हम लोग को जो देखने को मिले वो गोल्ड मेडल हो सकता है दोस्तों। तो भाई Manu bhaker का स्वागत है भाई, इस दिल से सैल्यूट है Manu bhaker को। बाकी दोस्तों आप लोग India की तरफ से olampic गेमों को भी सपोर्ट करते रहिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.